MBT अर्जुन फौच का सबसे भरोसे मंद और जानदार लड़ा का जंग का मैदान चाहे कैसा भी क्यों न हो ये जिधर गुजरता है कबजे से लेकर हुकूमत भी इसी की होती है 10 मीटर लंबा और गरीब 4 मीटर चोड़ा पूरी तरह भारत में निर्मित ये टैंक अपने साथ कई खूबियां समेटे है 15 HP का भारी भरकम इंजन 70 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ़तार और 4 120 mm गन इतना ही नहीं ये मूविंग कारगेट को भी 25 किलोमीटर की रफ़तार से हिट कर सकता है जितना इंतिजाम अटेक का है उतना ही प्रोटेक्ट का भी है दुश्मन के जबावी हमले का भी इस पर कोई असर नहीं होता अर्जुन हर मौसम में दुश्मन के किले को दस्त करने का माद्दा रखता है बड़ी बात ये है कि सेना में अब अर्जुन की अगली कुरी भी जलवे दिखाने वाली है नाम है अर्जुन मार्क टू अर्जुन मार्क वन का एडवांस वर्जन जो नाइट इतन समेट पूरी तरह से डिजिटल कंट्रोल्ड है बात अगर जंगी टैंकों की फेहरिस्ट की करें तो भारत के पास दुनिया का सबसे आधुनिक्तम टैंक T90S भी मोजूद है सारहे 46 टन के इस भारी भरकम भीश्म टैंक को देख दुश्मन की रूप भना हो जाती है क्योंकि इस टैंक पर ना परमानू हमले का असर होता है और ना ही बायोलाजिकल और केमिकल हमले का स्तोरा तकनीक से लैस ये टैंक, एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल दागने की गुवद भी रखता है भारत के पास 372 टैंकों की भी लंबी चौडी खेप मौजूद है जो जरुवत पढ़ने पर दुश्मनों के दिलों में दह्शत पढ़ने के लिए काफी है इन टैंकों को पाकिस्तानी फीमा के अलावा चाइना बॉर्डर पर भी तैनाद किया गया है जंग का मैदान चाहे कैसा भी क्यों न हो ये जिधर गुजरता है कबजे से लेकर हुकूमत भी इसी की होती है दस मीटर लंबा और करीब चार मीटर चोड़ा पूरी तरह भारत में निर्मित ये टैंक अपने साथ कई खूबियां समेटे है 15 HP का भारी भरकम इंजन 70 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार और 4 120 mm गन इतना ही नहीं ये मूविंग कारगेट को भी 25 किलोमीटर की रफ्तार से हिट कर सकता है जितना इंतिजाम अटेक का है उतना ही प्रोटेक्ट का भी है दुश्मन के जबावी हमले का भी इस पर कोई असर नहीं होता अर्जुन हर मौसम में दुश्मन के किले को दस्ट करने का माददा रखता है बड़ी बात ये है कि सेना में अब अर्जुन की अगली पीड़ी भी जलवे दिखाने वाली है नाम है अर्जुन मार्क टू अर्जुन मार्क वन का एडवांस वर्जन जो नाइट वितन समेट पूरी तरह से डिजिटल कंट्रोल्ड है बात अगर जंगी टैंकों की पहरिष्ट की करें तो भारत के पास दुनिया का सबसे आधुनिक्तम टैंक T90S भी मौजूद है सारहे 46 टन के इस भारी भरकम भीश्म टैंक को देख दुश्मन की रूप भना हो जाती है च्योंकि इस टैंक पर ना परमानु हमले का सर होता है और ना ही बायोलाजिकल और केमिकल हमले का स्तोरा तकनीक से लैस ये टैंक, एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल दागने की गुवद भी रखता है भारत के पास 372 टैंकों की भी लंबी चोड़ी खेब मौजूद है जो जरुवत पढ़ने पर दुश्मनों के दिलों में दह्शत पढ़ने के लिए काफी है इन टैंकों को पाकिस्तानी फीमा के अलावा चाइना बॉर्डर पर भी तैनाद किया गया है